Hello everyone, welcome to myupsc. UPHESC assistant professor की रेगुलर प्रिपरेशन कर रहे हैं हम। टेस्ट 43 ऑलरेडी कंप्लीट हो चुके हैं, जिनको नहीं मिले हैं अभी तक वो व्हाट्सअप करके ले सकते हैं। अदरवाइज जिन्होंने ईमेल के थ्रू है तो वो ईमेल चेक करें अपना, इनबॉक्स में नहीं है तो ऑल मेल सेक्शन में जाके देखिए, आपको मिल जाएंगे टेस्ट। Test series ज्वाइन कर लीजिए। जिन्होंने अभी तक भी Test series ज्वाइन नहीं की है और तो आप Test series ज्वाइन कर लीजिए। टाइम कम है अब एग्जाम में, तो अभी तक भी अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए। Test series का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, इसके नीचे वीडियो के कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, या फिर आप इस नंबर पे भी कांटेक्ट करके व्हाट्सएप पे ले सकते हैं। Test series का लिंक है जो Test series हिंदी और इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है general studies के लिए। अब आप सीरियसली लग जाइए आपकी तैयारी में। कोई भी आपको क्वेरी है, डाउट है तो आप पूछ लीजिएगा। देखिए आज जो टेस्ट है वो करंट अफेयर्स पे बेस्ड है। इससे पहले जो करवाए हैं हमने पॉलिटी, इकोनॉमी, इन पे टेस्ट करवाए हैं। इस मॉडर्न हिस्ट्री है, पॉलिटी है, इस पे दो, दो तीन टेस्ट रिवीजन टेस्ट है जे करवाए हैं। और अब ये करंट अफेयर्स का टेस्ट थर्ड है, तीसरा टेस्ट है। जिन्होंने करंट अफेयर्स के वीडियो देख लिए हैं तो उनको क्वेश्चन पढ़ते ही आंसर पता होना चाहिए। जो सीरियस प्रिपरेशन कर रहे हैं, जिन्होंने Test series ज्वाइन कर रखी है, उनको ये पता होने चाहिए इनके सारे आंसर। राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2022, और जिन्होंने वो वीडियो नहीं देखे हैं करंट अफेयर्स के चैनल पे जाके प्लेलिस्ट बनी हुई है uphesc के नाम नेम से, उसमें जाके देखिएगा, आपको सारे वीडियो मिल जाएंगे। राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2022 और राष्ट्रीय साहसिक खेल पुरस्कार 2021 के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? इसमें इनकरेक्ट पूछा गया है। टेबल टेनिस खिलाड़ी शरत कमल अचंत को 2022 के लिए मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार दिया जाएगा, ये सही है। देखिए पिछले पांच वर्षों में खेलों में उत्कृष्ट प्रदर्शन, नेतृत्व, खेल भावना और अनुशासन के लिए अर्जुन पुरस्कार प्रदान किया जाता है। ध्यानचंद पुरस्कार किसी खिलाड़ी के पूरे जीवन काल में खेल में उत्कृष्ट योगदान के लिए प्रदान किया जाता है, ये स्टेटमेंट भी सही है। द्रोणाचार्य पुरस्कार खेल प्रशिक्षकों के उत्कृष्ट प्रदर्शन, ये जो कोच वगैरह होते हैं, कोच, उनको दिया जाता है द्रोणाचार्य पुरस्कार। तो ये क्वेश्चन गलत, ऑप्शन गलत है सेकंड वन। और ये गलत क्यों है? क्योंकि जो अर्जुन पुरस्कार है ये सही है कि खेलों में उत्कृष्ट प्रदर्शन, नेतृत्व या खेल भावना के अनुशासन के अनुसार दिया जाता है अर्जुन पुरस्कार।
लेकिन ये पाँच वर्षों में नहीं दिया जाता, ये है फोर इयर्स में, चार साल में। ये आपको ध्यान रखना है। अभी रिसेंटली 2022 के लिए जो मेजर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार दिया जा, जाएगा वो इसको शरत कमल अचंत जो टेबल टेनिस खिलाड़ी है उनको दिया जाएगा। पहले इसका नाम राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार था, अब इसका नाम मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार हो गया। ग्रेट बैरियर रीफ के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य, गलत कौन सा है, इनकरेक्ट कौन सा है? रूस के पूर्वी तट पर स्थित ग्रेट बैरियर रीफ दुनिया की सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति है। देखिए यहाँ काफी अधिक समुद्री जैव विविधता पाई जाती है, ये सही है, बायोडाइवर्सिटी काफी होती है। ग्रेट बैरियर रीफ को 1981 में वर्ल्ड हेरिटेज साइट घोषित किया था, विश्व विरासत स्थल घोषित किया गया था, ये भी सही है। लेकिन देखिए ये पहला स्टेटमेंट गलत है क्योंकि ये जो ग्रेट बैरियर रीफ है प्रवाल भित्ति, ये रूस के पूर्वी तट पे नहीं है, ये एक्चुअली ऑस्ट्रेलिया में है। कहाँ पे है ये? ऑस्ट्रेलिया में है। ये चर्चा में क्यों है? क्योंकि अभी रिसेंट, एक तो आपको ये ध्यान रखना है कि इसको ये पूछा जा सकता है ग्रेट बैरियर रीफ को है जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा कब दिया गया था, कब डिक्लेयर किया था, 1981 में डिक्लेयर किया था। अभी रिसेंटली यूनाइटेड नेशन का जो संयुक्त राष्ट्र है उसके एक पैनल ने ऑस्ट्रेलिया की जो ग्रेट बैरियर रीफ है इसको ऐसी जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हैं उसकी इस तरीके की लिस्ट में रखने की सिफारिश की है जो एक्सटिंक्ट होने वाला हो, जो एक्सटिंक्ट होने वाले हो, लुप्त होने वाले हो, उस कैटेगरी में रखने का इन्होंने इस पैनल ने है जो रिकमेंड किया है। तो ये चर्चा में है क्योंकि ये लगभग लगभग अब ग्लोबल वार्मिंग की वजह से एक्सटिंक्शन में जा रहा है, एक्सटिंक्ट हो चुका है लगभग। भारतीय मूल के ख्याति प्राप्त व्यक्ति वेंकी रामकृष्णन को ब्रिटेन के ऑर्डर ऑफ मेरिट से सम्मानित किया गया, वो किस क्षेत्र से संबंधित है? सबसे पहले ध्यान रखना है वेंकी रामकृष्णन, इनको ब्रिटेन का जो ऑर्डर ऑफ मेरिट है उससे सम्मानित किया गया। देखिए जो ब्रिटिश महारानी थी अभी एलिजाबेथ सेकंड, क्वीन एलिजाबेथ द्वितीय, उन्होंने क्या है उनकी डेथ से पहले सितंबर में एक हिस्टोरिकल ऑर्डर पास किया था और उस हिस्टोरिकल ऑर्डर में छह लोगों का नाम था। उन छह लोगों के नाम में एक नाम इनका भी था वेंकी रामकृष्णन का। और अभी रिसेंटली इनको जो ब्रिटेन के, उनकी डेथ के बाद अभी जो ब्रिटेन के महाराजा बने हैं चार्ल्स थर्ड, चार्ल्स तृतीय, इन्होंने साइंस के फील्ड में इनका जो कंट्रीब्यूशन है उनको, और ये भारतीय मूल के हैं और ये नोबेल प्राइज विनर भी है। ये प्रोफेसर वेंकी रामकृष्णन ये नोबेल प्राइज विनर हैं, भारतीय मूल के हैं और इनको साइंस के, विज्ञान के क्षेत्र में पुरस्कार दिया है। ऑर्डर ऑफ मेरिट ब्रिटिश महारानी या महाराजा द्वारा दिया जाता है, एक स्पेशल पुरस्कार होता है, विशेष सम्मान होता है। ये दिया मोलिकुलर बायोलॉजी में।
आणविक जीव विज्ञान। बी इसका करेक्ट आंसर। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप ध्यान रखिएगा। देखिए, आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, इसमें तो कुछ नहीं लगता है, इतना तो आप कर सकते हैं, आपको करना भी चाहिए। The global report reshaping policies for creativity addressing culture as a global public good report हाल ही में किस संस्था द्वारा जारी की गई है? ये जो रिपोर्ट है ये अभी रिसेंटली यूनेस्को ने जारी की है। इस रिपोर्ट में क्या है कि जो भी ये पिक्चर मूवी वगैरह बनाने वाले हैं, एंटरटेनर या कलाकार जो भी जिनको बोला जाता है, इन कलाकारों के जो राइट्स हैं उनके संरक्षण की बात की है। आपने देखा होगा कि कोई भी कहीं का भी कलाकार कहीं भी नाक घुसेड़ देता है अपना किसी भी मुद्दे पे, चाहे उसको जीरो नॉलेज हो उस मैटर पे। तो अब ये यूनेस्को ने कहा है कि भाई इनको बोलने दो, इनके हितों की रक्षा है, ये इनके राइट्स है, ये किसी मुद्दे पे कुछ भी बोल सकते हैं। तो ये रिपोर्ट पूछा जा सकता है कि ये वॉइस टू द वॉइसलेस, इसका नाम है वॉइस टू द वॉइसलेस के इसका नाम से ये चर्चा में है अभी। तो आपको ध्यान रखना है ये ये किसके लिए है, जो भी ये आर्टिस्ट हैं, कलाकार हैं, इनके हित और अधिकारों के संरक्षण की बारे में है ये रिपोर्ट, यूनेस्को ने जारी की है। ये तो वैसा ही हो गया जैसे केमिस्ट्री का टीचर है वो मैथमेटिक्स पढ़ा रहा है, या जनरल स्टडी जिसको आती है वो फिजिक्स पढ़ा रहा है, वैसा ही है कुछ। मालाबार संयुक्त सैन्य अभ्यास के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? करेक्ट पूछा है, करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है? इस साल के मालाबार अभ्यास के संस्करण की मेजबानी जापान कर रहा है। ये स्टेटमेंट सही है कि जो अभी इस बार का एडिशन है 2022 का, इसका आयोजन मेजबानी है जो होस्टिंग इसको जापान कर रहा है। 1992 में शुरू किया मालाबार अभ्यास की, ये 30वीं वर्षगांठ है, ये सही है, इसकी थर्टीथ एनिवर्सरी है, ये थर्टीथ एडिशन है इसका ये, तो दोनों ही स्टेटमेंट करेक्ट है ये। क्लाइमेट एक्शन ट्रैकर जो विभिन्न देशों के उत्सर्जन में कमी के संकल्पों की निगरानी करता है, क्लाइमेट एक्शन ट्रैकर ये क्या है? देखिए ये है जो भी रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है उन्होंने एक कोलेब्रेशन करके उन, उन, उनके एक गठबंधन से जो डेटाबेस बनाया गया है वो है ये क्लाइमेट एक्शन ट्रैकर।
और ये जो पेरिस एग्रीमेंट हुआ था 2015 में पेरिस एग्रीमेंट हुआ था, उससे जुड़ा हुआ है ये। इसमें एक्चुअली क्या है कि एक इंडिपेंडेंट एनालिसिस है जो गवर्नमेंट है, जो क्लाइमेट का को लेके जो ट्रैकिंग होती है गवर्नमेंट्स की, जो जलवा, सरकारी जलवायु का कार्रवाई है, उसको ट्रैक करता है। और आपने देखा होगा पेरिस एग्रीमेंट में क्या था, दो डिग्री सेल्सियस से नीचे रखना है वार्मिंग और डेढ़ डिग्री तक उसको सीमित कर देना है, डेढ़ डिग्री सेल्सियस तक, 1.5 डिग्री सेल्सियस तक। सो इसका करेक्ट आंसर आएगा फर्स्ट वन ए। हाल ही मणिपुर का मोइरांग नामक जगह सुर्खियों में था, ये निम्नलिखित में से किस घटना से संबंधित है? ये जितने भी क्वेश्चन है बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इनमें से मिस मत कीजिएगा किसी को। मणिपुर का मोइरांग, देखिए 1943 में जब सेकंड वर्ल्ड वार का टाइम था, उस टाइम पे हुई थी आज़ाद हिंद फौज की स्थापना। और आज़ाद हिंद फौज है, इसकी स्थापना जो मूल रूप से कहाँ पे हुई थी, ये सिंगापुर में हुई थी। आईएनए युद्ध स्मारक की का सुना होगा आपने, जो सिंगापुर में आईएनए आईएनए है, ये इसी का एक कॉपी है एक तरीके से। ये मणिपुर में जो मोइरांग जगह है वहाँ पे, मोइरांग कहाँ है? मणिपुर में विष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट है, मणिपुर में विष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ पे है ये मोइरांग। वहाँ पे भी सुभाष चंद्र बोस ने इस जगह पे आज़ाद हिंद फौज के जो कमांडर इन चीफ के रूप में सबसे पहले तिरंगा फहराया था यहाँ पे। और ये अभी ए, उसका है जो जब ये किया था उसका एनिवर्सरी वगैरह कहिए ऐसा था, तो ये चर्चा में है ये जगह, क्योंकि यहाँ पे नेताजी की मूर्ति भी स्थापित की है। हाल ही में पीटी उषा को निम्नलिखित में से किस संगठन का अध्यक्ष चुना गया है? अभी रिसेंटली है जो पीटी उषा को, जो इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन है, भारतीय ओलंपिक संघ, इसका निर्विरोध अध्यक्ष चुना गया है। और जो भारतीय ओलंपिक संघ है, इसने इसका जो ओलंपिक की बात करें 95 इयर्स की जो हिस्ट्री है उसमें पहली बार ये महिला को अध्यक्ष बनाया गया है। पहली बार ऐसा हुआ है कि कोई महिला अध्यक्ष बनी है इसकी, पीटी उषा ये। और ये अभी थोड़े टाइम पे, और ये ओलंपिक भी है, ओलंपिक पदक वगैरह भी जीते इन्होंने, इंटरनेशनल पदक विजेता भी हैं और अभी रिसेंटली इनको राज्यसभा का मेंबर भी नॉमिनेट किया था। सो ये आपको ध्यान रखना है। इसका करेक्ट आंसर आएगा पीटी उषा। इसका उल्टा भी पूछा जा सकता है कि अभी हाल ही में भारतीय ओलंपिक संघ का अध्यक्ष किसे चुना गया है, तो ये पीटी उषा को चुना गया है। सी इसका करेक्ट आंसर है। हाल ही में भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच शुरू हुए नए युद्धाभ्यास, ये पहला संस्करण है, इसका क्या नाम है? ये जो युद्धाभ्यास हो रहा है ये पहली बार हो रहा है और ये सब आपको करंट अफेयर्स के जो पढ़ाए हैं उसमें करवाए हैं, सात या आठ पार्ट हो चुके हैं करंट अफेयर्स के, आगे भी करवाएंगे। देखिए आप Test series ज्वाइन कर लीजिए, उसका आपको डेफिनेटली बेनिफिट मिलेगा। इसका नाम है आस्ट्र हिंद, आस्ट्र हिंद है और ये कहाँ पे हो रहा है? ये युद्धाभ्यास जो हुआ, हो चुका है, ये अभी दस दिन तक चला है, ये दस दिन तक चला है, पहली बार हुआ है और ये हुआ है राजस्थान में। राजस्थान में जो बीकानेर डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे हुआ है। बीकानेर में है महाजन, महाजन फील्ड फायरिंग रेंज, यहाँ पे है, ये बॉर्डर पे, पाकिस्तान बॉर्डर पे। सी इसका करेक्ट आंसर है। देखिए चाइना भी इसलिए पागल हो रखा है कि एक तो ये पाकिस्तान बॉर्डर पे ऑस्ट्रो हिंद चल रहा था, उत्तराखंड बॉर्डर पे युद्धाभ्यास चल रहा था इंडिया और ऑस्ट्रेलिया का, और अभी आज से है जो ये जो ईस्टर्न सेक्टर है पूरा आपका ये आसाम, अरुणाचल, सिक्किम, भूटान वाला ये इधर का जो एरिया है, यहाँ पे एयरफोर्स का एक्सरसाइज होगा आज फिफ्टीन दिसंबर से ही, तो ये इसलिए पागल हो रखा है चाइना। वर्ष दो हज़ार तेईस में भारत ने गणतंत्र दिवस पर अब्देल फतेह अल सीसी को मुख्य अतिथि के रूप में आमंत्रित किया है। ये किस देश के राष्ट्रपति हैं? ये पूछा जा सकता है क्वेश्चन, ये भी इम्पोर्टेंट है। ये जो क्वेश्चन है ये कहाँ के राष्ट्रपति हैं? ये है मिस्र के राष्ट्रपति है। इसके बारे में मैंने पूरे डिटेल से समझाया आपको ये कौन है, कैसे बने हैं, तो आप करंट अफेयर्स का जरूर देखिएगा इसके लिए वीडियो। और देखिए ये ऐसा इसलिए है, हर चीज़ के पीछे कोई ना कोई वजह होती है, कोई रीज़न होता है, ऐसे किसी को नहीं बुलाते। इन जो मिस्र और भारत है, इनकी अभी जो इनके राजनयिक संबंध है उनकी पिचहत्तरवीं पिचहत्तरवीं वर्षगांठ है, इसीलिए इनको बुलाया है। और दूसरा आप आपने पढ़ लिया होगा, मैंने बताया था आपको कि जी ट्वेंटी जो दो हज़ार बाईस तेईस में भारत अभी अध्यक्ष है, उसमें मिस्र को एज ए गेस्ट भी इनवाइट किया है इंडिया ने एज ए अतिथि देश।
हाल ही में ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, देखिए आप कि कौन कौन से देशों को एज ए गेस्ट इनवाइट किया है जी ट्वेंटी के लिए। हाल ही में वर्ष 2022 का champion of the earth award किसे प्रदान किया गया है? अभी रिसेंटली जो champion of the earth award है ये दिया गया है 2022 का पूर्णिमा देवी बर्मन को। देखिए यहाँ से एक क्वेश्चन ये भी बन सकता है, एक तो champion of the earth award किसे दिया गया है, या ये पूर्णिमा देवी का पूछा जा सकता है कि ये किस क्षेत्र से जुड़ी हुई है। ये पर्यावरण संरक्षण एक की कार्यकर्ता है एनवायरनमेंट के फील्ड में, और लगभग 20 साल से, लगभग 20 ईयर से एक सर्व महिला ग्रुप बना के और इन्होंने स्टार्क पक्षी जो है, स्टार्क पक्षी, स्टार्क पक्षी के जो कि लगभग विलुप्त होने के कगार पे था, उसका अस्तित्व बचाने की कोशिश कर रही थी ये, और काफ़ी हद तक इन्होंने उसमें किया है काम। जो स्टार्क पक्षी है उसको जो असम की लोकल भाषा है उसमें क्या बोला जाता है, हरगिला, हरगिला भी बोला जाता है, हरगिला या स्टार्क पक्षी। इसके लिए काम किया इन्होंने 20 साल तक एक ग्रुप बना के, अभी इनको recently champion of the earth award दिया गया। हाल ही में लेखक खालिद जावेद के किस उपन्यास को जेसीबी पुरस्कार से पुरस्कृत किया गया है? देखिए ये जेसीबी क्या है, पहले तो जिनको नहीं पता है जेसीबी, खैर यूपी वालों को तो सबको पता होगा जेसीबी का। जेसीबी एक्चुअली क्या है, ये जो मशीन है वो जेसीबी नहीं है, जेसीबी एक कंपनी है। जेसीबी क्या है, ये कंपनी है और इसका नाम है, शायद आप क्रॉस चेक कीजिएगा, जोसेफ सिरिल और बैमफोर्ड ऐसा कुछ करके है, जोसेफ सिरिल बैमफोर्ड, ये है जेसीबी। और वो जो चलता है वो पत्थर, वो जो, जो तोड़फोड़ करता है वो जेसीबी नहीं है, वो उसका नाम कुछ और है, उसका नाम, उसका नाम कुछ और है। ये जेसीबी है जो जोसेफ सिरिल बैमफोर्ड है, उसका नाम एक्चुअली क्या होता है, उसका, उसका नाम है बैकहो लोडर। वो जो मशीन है उसका नाम है ये बैकहो लोडर। जेसीबी ये कंपनी का नाम है जिसको जेसीबी मशीन कहते हैं हम। एक्चुअली वो मस, उसका नाम नहीं है, ये कंपनी का नाम है, ठीक है। अब बात करते हैं इसकी, ये अवार्ड क्या है? ये पहली बार दिया गया था 2018 में। 2018 में पहली बार ये अवार्ड दिया गया था। कौन सा? जेसीबी अवार्ड। और अभी जो जेसीबी अवार्ड दिया है 2022 का, 2022 का जो जेसीबी अवार्ड दिया है, ये दिया है, ये उर्दू के लेखक हैं खालिद जावेद, इनको दिया है। वो ये खालिद जावेद हैं, ये प्रोफेसर है उर्दू के, कहाँ पे? जो जामिया मिलिया यूनिवर्सिटी है दिल्ली में, उसमें उर्दू के प्रोफेसर हैं ये। और इनका एक काफ़ी फेमस उपन्यास है नेमत खाना, ये आप नाम ध्यान रखिएगा, नेमत खाना, इसके लिए इनको दिया है। और इस नेमत खाना उपन्यास का अंग्रेजी अनुवाद क्या है? उसका अंग्रेजी अनुवाद है द पैराडाइज ऑफ फूड। क्या है? द पैराडाइज ऑफ फूड, ये ध्यान रखना आप। और इस ये तो नेमत खाना तो इन्होंने लिखा है खालिद जावेद ने, और ये जो पैराडाइज ऑफ फूड है इसका इंग्लिश ट्रांसलेशन ये किसने किया है? ये किया है फारूकी, बारह फारूकी, बारह फारूकी, इन्होंने इसका इंग्लिश ट्रांसलेशन किया है। ये पूछा जा सकता है। इसमें देखिए क्या होता है, इसमें 25 लाख रुपीज़ की राशि दी जाती है, ये आपको ध्यान रखना है। और ये अवार्ड कौन देता है? जो निर्माण उपकरण निर्माता है, ये कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर जेसीबी, ये देता है। बी इसका करेक्ट आंसर है। हाल ही में फर्स्ट ट्रैप सुर्खियों में रहा, ये क्या है? ये जो फर्स्ट ट्रैप है, ये इसका आंसर आएगा डी। अभी रिसेंटली ये पहला स्टिकर आधारित डेबिट कार्ड है, और ये किसने का है? आईडीएफसी का है। आईडीएफसी ने एनपीसीआई जो है national payment corporation of India, भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम, इसके साथ मिलकर ये पहला डेबिट कार्ड लॉन्च किया स्टिकर आधारित। इसमें पिन वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं है, एक चिप है, उसको टैप करके आप पेमेंट कर सकते हो, उसको कहीं भी चिपका सकते हो। उस चिप को आप सेल फोन में, identity card, purse, tablet, Android, कहीं भी 5000 तक के लिए इसमें पिन वगैरह की ज़रूरत नहीं है। सभी महिलाओं और लड़कियों के खिलाफ सभी प्रकार की हिंसा को ख़त्म करना निम्न में से किस सतत विकास लक्ष्य के तहत एक लक्ष्य है? देखिए, सभी महिलाओं और लड़कियों के खिलाफ जो हिंसा है उसको ख़त्म करना, ये जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स टारगेट है 2030, ये है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स का इनको अचीव करना है 2030 तक। ये पढ़ लिया होगा आपने, अदरवाइज पढ़ लीजिएगा। यूनाइटेड नेशंस के हैं ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल। ये टोटल 17 डेवलपमेंट गोल्स हैं। मैं इसलिए बताता हूँ कि जब इसकी चर्चा करते हैं तो कई बार मन में आपके होता होगा कि ये कितने हैं, क्या है, इसलिए पूरा बताना पड़ता है मुझे। और ये इसमें जो 17 गोल्स है, इसमें 169 टारगेट्स हैं। इसमें अभी तक जो एग्रीमेंट हुआ है 191, एक सौ इक्यानवे यूएन के जो मेंबर स्टेट्स हैं वो इस पे एग्री हुए हैं कि इसको अचीव करना है कब तक, 2030 तक। उनमें से एक टारगेट ये भी है, महिलाओं के खिलाफ जितने भी प्रकार के हिंसा है उसको खत्म करना। इसका जो करेक्ट आंसर आएगा ये है B, S D G five. S D G five में क्या है, जेंडर इक्वलिटी और विमेन एम्पावरमेंट। और एस डी जी जो 5 है इसी का है 5.1। 5 तो क्या है जिसमें जेंडर इक्वलिटी है और विमेन एम्पावरमेंट है, और 5.1 क्या है, चाहे पीएसयू हो, प्राइवेट हो, गवर्नमेंट हो, जितने भी हैं एरियाज सार्वजनिक या निजी क्षेत्र के, इनमें सभी महिलाएं और लड़कियों के खिलाफ सभी प्रकार की जो हिंसा है उसको समाप्त करना, जिसमें चाहे वो ह्यूमन ट्रैफिकिंग हो, चाहे वो किसी भी प्रकार का शोषण हो, वो सभी इसमें शामिल है 5.1 में। तो बी इसका सही आंसर है, आप इसको ध्यान रखिएगा। देखिए चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, आप इसमें कंजूसी ना करें प्लीज़। और Test series का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, आप ज्वाइन कर लीजिए, अदरवाइज कमेंट सेक्शन में लिंक मिल जाएगा। किन दो देशों के बीच गरुड़ 7 संयुक्त वायुसेना अभ्यास हुआ है? अभी ये, अ, नवंबर में हुआ था जोधपुर में, ये गरुड़, अ, 7 इसका ये था भारत और फ्रांस के बीच में। सी इसका करेक्ट आंसर है। आपको सभी टेस्ट में 30 क्वेश्चन मिलते हैं जिन्होंने Test series ज्वाइन कर रखी है। All the very best, good luck, thank you very much.